देपालपूर नगर में तब अचानक हड़कम मज गया जब ब्लाक मेडिकल आफिसर डाक्टर चंद्रकला पंचोली ने बताया कि इस्टाफ नर्स विमला धनापूनिया कोरोना पाइटिव मरीज के संपर्ग में आई है। खबर की पुष्टी करने पर मैंने ततकाल इस्टाफ नर्स धनापूनिया को एमवाई आफिटल कॉरेंटाइन और जाइच के लिए भेज दिया है। इसके आसपास सेनिटाइजर करवा कर असपताल इंबुलेस इस्टाफ नर्स निवास को कॉरेंटाइन कर दिया गया है। सब्सक्राइजर करेंबुलेस इस्टाफ नर्स के निवास को सेनिटाइजर करवा दिया गया है। देपालपूर से विसल चांदना की रिपूर्ट जैसा ही नोडल के हमां इंडोर जिले से फोन आया था कि हमारी सिस्टर जो विमला धानापुने है प्रामेरी कांटेक्ट है तो हमने तुरंत प्रोटोकल और गाइडलाइन के अनुसार उनको तुरंत टेस्टिंग के लिए सेंपल के लिए रेफर किया। और साथ है सांथ। सिस्टर ने जो जो डिलेवरी कराई जिए उनके टाइम में, एक अपराल से अभी तक चार डिलेरी निख विले हैं उनके नाम और उनकी टेक्टिंग चालो करवाके हमने अपनी टीम द्वारा गां गां भीज बहें जिक हैं। डक्टर और पिरमिडल स्टाप की तीम के द्वारा उनकी स्क्रीनिंग की गई है। इसके सांथ सांथ सिस्टर जा रहती थी उसको एरिये को भी हमने पूरा गाइडलाइन और पॉड़ोकॉल के अनुसार क्वाराइटाइन की है। सांथ में वहाँ के रहने वाले सध्यश्टर की इसक्रीनिंग की गई। जो बुलाई थी वो अपने गाइडलाइन पड़ोकार के अनुसारी चलती है वहां के डराइवर और उसको MIH छोड़ा गया सिस्टर को वो प्रति दिन जो भी चाहे सामाने पेसेंट हो कोई से भी पेसेंट हो हमेशा ही सेनिटाइज होती है इस लिए बेसिक आवसकता है और अपने पास अभी कोई रिपोर्ट है अभी वो प्राइमरी कांटक्ट है उनकी टेस्टिंग के लिए सेंपल भीजा जा रहा है ना कि वो पॉजिटिव आई है इसलिए हस्पिटल को कोई स्टिकर हमने जान सिस्टर रह रही थी वहां के लिए लगाने के लिए बोला गया था किसी ने गलती से महां लबाए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भूले